Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC Staff Selection Commission की जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आपकी इनवाइट की गई है, इसके फॉर्म में आप एडिट कैसे कर सकते हैं, जो फोटो चाहिए वो फोटो में फ्रेंड्स आपको डेट कैसे लिखनी है और इसके अलावा फ्रेंड्स पेमेंट आप कैसे कर पाएंगे, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो कांस्टेबल की जो ये आपकी वैकेंसी है, इसके फॉर्म fillup की जो प्रोसेस है वो मैं आपको पहले ही प्रोवाइड कर चुका हूँ। अगर आप मोबाइल से कम में फॉर्म को फिल करना चाहते हैं या फिर कंप्यूटर से करना चाहते हैं, दोनों ही प्रोसेस मैंने आपको यहाँ पर अवेलेबल करा दी है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर आप jobrasta डॉट कॉम पर भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है आपके SSC constable GD recruitment 2021, इसकी फ्रेंड्स डिटेल को स्टार्ट करने से पहले कुछ जानकारी आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। वो ये है, सबसे पहले एज क्राइटेरिया जो कि 18 से 23 साल का रहेगा और ये आपका 1/8/2021 को काउंट किया जाएगा, तो आपकी जो भी एज है वो आप 1/8/2021 को काउंट कर लेंगे। ये फ्रेंड्स जो एज है ये जनरल की एज है। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है तो अपर एज में 3 साल की छूट आपको मिल जाएगी, मतलब 26 साल मैक्सिमम एज है। एससी एसटी के लिए 5 साल की छूट आपको मिल जाएगी। इसके बाद एप्लीकेशन फीस हंड्रेड रुपीज़ सिर्फ जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट को पे करनी है। 10वीं क्लास पास आउट होना जरूरी है 1/8/2021 तक। अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, पर फ्रेंड्स बाद में जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब आपको ये शो करना होगा कि 1/8/2021 तक आपका जो रिजल्ट है वो आपका जारी हो गया है। अब बात करते हैं सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इसके इस पोर्टल के बारे में। अगर आप अपना यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं उस कंडीशन में आपको फॉरगेट पासवर्ड करना है। फॉरगेट पासवर्ड करने के बाद आपके आपको सबसे पहले स्टेट देना है, किस स्टेट से आपने रजिस्ट्रेशन किया है। यहाँ तो फ्रेंड्स या तो आप मेल आईडी देंगे या फिर आप देंगे मोबाइल नंबर, कोई भी एक ऑप्शन को आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस दिए गए सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स एक ओटीपी जाएगी आपके मोबाइल नंबर पर या फिर आपके Email I पर, तो जहां पर भी वो ओटीपी जाती है वो ओटीपी फ्रेंड्स आपको वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स ये जो सिक्योरिटी कोड है ये आपको एंटर करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ से सबमिट करना होगा और ये करना ज़रूरी है। इसके बाद ही फ्रेंड्स आपको जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको मिलेगा, तो आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपका देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर और आपकी जो रजिस्टर मेल आईडी है वो आपको मिल जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आपको देखिए अपर केस यूज करने हैं, आपको लोअर केस यूज करने हैं और आपको यहाँ पर नंबर्स और स्पेशल कैरेक्टर यूज करने होंगे उस पासवर्ड में। तो आप पासवर्ड बना लेंगे। पासवर्ड ऐसा बनाइए जो कि आपको याद रह सके। आपको रजिस्ट्रेशन नंबर एक बार भूल भी गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, पासवर्ड आपको याद रहना चाहिए।
इसके बाद देखिए आप यहाँ पर इसे सबमिट करेंगे और आपका जो रजिस्ट्रेशन है नंबर है वो आपको यहाँ पर आप नोट डाउन कर सकते हैं, पासवर्ड आप बना सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से सबमिट इसे कर देंगे। इसके बाद देखिए आपका पासवर्ड चेंज हो गया। अब आपको जो ये आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है और जो पासवर्ड मिला है उसके थ्रू आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक प्रोसेस हो गई फॉरगेट पासवर्ड की। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप बात करते हैं आप अपने रजिस्ट्रेशन को, अगर आप ओल्ड रजिस्ट्रेशन है आप उसमें एडिट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए तीसरा एक ऑप्शन है मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन का। अब इसमें कंडीशन क्या होती है, मान लीजिए आपने अप्लाई किया हुआ है एमटीएस पोस्ट को। अब एमटीएस पोस्ट आपने अप्लाई की हुई है, इसकी प्रोसेसिंग अभी ऑनगोइंग ही है, तो आप यहाँ पर इसको मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप उस रजिस्ट्रेशन डिटेल्स के साथ अप्लाई कर चुके हैं। इसके लिए अलावा अगर आप दो बार से ज़्यादा मॉडिफाई कर लेंगे तो भी आप इसमें जो है मॉडिफिकेशन नहीं कर पाएंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखें। इसके अलावा जो भी कैंडिडेट मॉडिफाई करना चाहे मॉडिफाई पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपका देखिए फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है एडिट का, आप एडिट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद अपने फॉर्म को आप एडिट कर पाएंगे। अब इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो भी जानकारी चेंज करनी है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहता हूँ तो डेट ऑफ बर्थ मैं यहाँ पर चेंज कर सकता हूँ। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आप इसको यहाँ पर वेरीफाई भी कर देंगे। ऐसे ही आपके यहाँ पर रोल नंबर है, आपका यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग है, ये आप फिल कर सकते हैं। मैंने अभी सैंपल के तौर पर वैसे ही मोबाइल नंबर लिख दिया है, आपका जो भी active and valid mobile number है वो आप यहाँ फिल कर देंगे और ये बिल्कुल सही सही होने चाहिए। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप इस डाटा को सेव कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर है एडिशनल डिटेल्स, तो आप यहाँ पर देखिए आपकी कैटेगरी आप चेंज करना चाहें जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी, आप यहाँ से अपनी कैटेगरी को चूज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नेशनलिटी का ऑप्शन है, इसके बाद यहाँ पर पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी का ऑप्शन है। आप यहाँ पर जो भी ऑप्शन को चेंज करना चाहें वो कीजिए। उसके बाद आप इस डाटा को यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको इसको एग्री करना है और उसके बाद आपको यहाँ से फाइनल सबमिट इसको कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स दोबारा से एक ओटीपी आएगी आपके मोबाइल नंबर या फिर आपकी मेल आईडी पर, और जो वो ओटीपी आई है उसको फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबमिट करना होगा। इसके बाद देखिए आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर अपडेट हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप इसमें जो आवेदन है वो कर सकते हैं अप्लाई वाले ऑप्शन से। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रही है कैंडिडेट्स को वो है आपके एज रिलैक्सेशन से। तो अगर आप एज रिलैक्सेशन चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं और ओबीसी से एज रिलैक्सेशन चाहते हैं तो आप ओबीसी सेलेक्ट करेंगे, एससी एसटी को एससी एसटी की कास्ट के ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप एज रिलैक्सेशन ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप वैसे ही एप्लीकेबल हैं तो आप इसे नो रहने देंगे। ऐसे ही सेंटर चॉइस करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो अठारहवां ऑप्शन है या उन्नीसवां ऑप्शन है ये आपके डोमिसाइल का है, मतलब आप कहाँ के निवासी हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो आपके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जो भी आपके निवासी हैं जहाँ के आप वहाँ आप सेलेक्ट कर लेंगे, आपका स्टेट और आपका डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद देखिए जो ये बीसवां आपका ऑप्शन है ये है फ्रेंड्स, अगर आप माइग्रेंट हैं स्टेट या यूटी से किसी अदर स्टेट या यूटी में तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप इससे रिलेटेड बेनिफिट चाहते हैं तो यस या नो कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो ओरिजिन स्टेट है उसके बारे में आपको जानकारी प्रोवाइड करनी होगी, बाकी ये नो रहेगा अगर आप माइग्रेंट नहीं है तो।
इसके अलावा अगर आप यहाँ पर नक्सल अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट या बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट आते हैं तो आपको यस या नो करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है प्रेफरेंस, तो आपको प्रेफरेंस कैसे देनी है, तो प्रेफरेंस के लिए आपको यहाँ कोड दिए गए हैं। आप कोशिश कीजिए सारे कोड आप यहाँ पर दे दें, क्योंकि सीआईएसएफ में जैसे वैकेंसी यहाँ पर नहीं है, पर सीआईएसएफ में अगर वैकेंसी नहीं है तो फ्रेंड्स फिर भी उसमें वैकेंसी जब भी इंक्लूड होंगी तो कम से कम आप उसके लिए फाइट तो कर पाएंगे, इसलिए प्रेफरेंस आप यहाँ पर सभी के लिए देंगे। इसके बाद है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, हाईएस्ट आप जो देना चाहें वो आप यहाँ पर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप जो भी पास आउट हैं वो आप यहाँ पर दीजिए। इसके बाद है डिटेल ऑफ क्वालिफाई, तो यहाँ क्वालिफाई में टेंथ ही आपको देना होगा। इसके बाद यहाँ पर स्टेट, आपको स्टेटस जो है पास है, अपेयरिंग है, अपेयरिंग है तो अपेयरिंग कर सकते हैं, अगर आप पास है तो पास कर सकते हैं। परसेंटेज आपको देना है। सीजीपीए फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपका सीजीपीए सिस्टम है तो उसको कन्वर्ट करना होगा आपको परसेंटेज में। इसके बाद फ्रेंड्स एक डिटेल आती है आपकी Photo With Date का। तो अगर देखिए आप मोबाइल यूजर हैं तो पिक्सार्ट नाम का सॉफ्टवेयर आता है, पिक्सार्ट सॉफ्टवेयर से आप लिख सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आप गूगल पर बहुत सारे एडिट आपके जो है आपके लिंक्स हैं उनसे भी आप एडिट कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आप अगर पीसी यूजर हैं तो आप इसमें फ्रेंड्स जो आपका एमएस पेंट है उसमें आप अपनी फोटो को ओपन कर सकते हैं। अब जैसे फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक फोटो ओपन कर ली है, तो आपको जब ये फोटो ओपन कर देंगे तो यहाँ पर एक डॉट का निशान मिलता है, आप इसको नीचे खींच लेंगे। इसके बाद आपको एक व्हाइट पेपर मिल जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से फ्रेंड्स आर्ट वाला सेक्शन लेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए डी ओ पी लिखना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डेट मेंशन करनी है, कम से कम आप यहाँ पर सोलह सात दो हज़ार इक्कीस लिखेंगे, जो कि इसके आपके नोटिफिकेशन जारी होने की दिनांक है, और तीन महीने से ज़्यादा पुरानी आपकी डेट ये नहीं होनी चाहिए। तो आपको आपके अकॉर्डिंग जो डेट है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। आप साइज़ यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आप जब इसको सेट कर लेंगे, इसके बाद आपका जो ये फोटो है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। इसे आप फिर फाइल पर जाकर सेव पर जाकर जेपीजी फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डेट मेंशन करनी है, आपकी फोटो पर कौन सी डेट है, आपको फोटो पर क्लियर शो कर रहा है। इसके बाद आप इसे एग्री करेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे और उसके बाद यहाँ से प्रीव्यू चेक करेंगे। प्रीव्यू चेक करना बहुत जरूरी है। प्रीव्यू चेक करने के बाद ही फ्रेंड्स आप इसे प्रीव्यू करके सबमिट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब आपको पेमेंट करना है, तो मान लीजिए आप पेमेंट वाला जो ये ऑप्शन है इसको आपको क्लिक करना होगा और आप ऑनलाइन करना चाहें ऑनलाइन कीजिए, ऑफलाइन करते हैं तो आपको यहाँ पर चालान जनरेट करना है और किसी भी एसबीआई बैंक में जाकर आप इस चालान को जमा करवा सकते हैं। मैं ऑनलाइन यहाँ पर शो करूंगा, तो ऑनलाइन करने के बाद आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप यहाँ पर देखिए, आप चाहें तो डेबिट कार्ड यूज़ करें, चाहे आप यहाँ पर नेट बैंकिंग यूज़ करें या फिर आप यूपीआई यूज़ करें, कोई भी एक ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं पेमेंट को कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब आपकी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी यहाँ तक, इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपके पेमेंट स्टेटस का। आप अपना जो स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं। अगर वो वेरीफाई हो गया है तो अच्छी बात है, अगर वेरीफाई नहीं हुआ है तो आपको वेट करना है। इसके अलावा आपको डबल वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, अगर 24 आवर्स से पहले वो वेरीफाई नहीं होता तो डबल वेरिफिकेशन कर सकते हैं।
अगर आपको दोबारा पेमेंट का जो ये लिंक है ये आपका ओपन हो जाता है, उस कंडीशन में आप दोबारा पेमेंट कर लीजिए। पहला जो पेमेंट है जो कि फेल्ड हो गया होगा वो आपको वापस रिफंड कर दिया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से प्रिंट निकालकर अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस यहाँ पर बता दी है कैसे आप कांस्टेबल जीडी के फॉर्म में एडिट कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, फोटो के नीचे आप डेट लिख सकते हैं और अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को दोबारा से कैसे ले सकते हैं। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.